पानी बोटल कारी में है ना? हाँ वेलो कान मरमर स्वारी है समा हाई अने क्या हो लाई ये? हेलो एवरिवन वेलकम तो माई चैनल मॉम्स लाइफ आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मैं भी बहुत अच्छे हूँ और ये जो व्लॉग है ये थोड़ा लेट जा रहा है क्योंकि मुझे थोड़ा सा टाइम ने मिल पाया था ये रक्षाबंदन जिनमास्ट में ये सारे त्योहर आ गया थे तो मुझे थोड़ा सा टाइम लग गया तो ये फ्लॉग है दुमका का जो मैं अपने माई के गई थी तो वहाँ पर बच्चों ने जिद किया कि चलो पार्क चलते हैं तो हम निकले थे पार्क जाने के लिए दुमका मैं भी हाली में एक पार्क बना है जो कि लखी कुंडी में है तो हम वहाँ गए बच्चे तो हमसे पहले ही निकल गए थे हमें कुछ काम था तो हम थोड़ा सा लेट निकले थे तो मैं और मेरे हस्बन बाद में निकले थे तो ये हम पहुँच गए मैं और मेरे हस्बन और ये मेरी सबसे बड़ी बहन का बेटा है आदी जो कि मेरा सबसे बड़ा बेटा है तो हम सब पहुंचकέ हैं पार्क में और मेरा बेटा और बेटी और जीजु वो तीनों पहले ही आ चुके हैं तो ये है वो पार्क सिद्धू कानू मुर्मोशौरिस مार्क पार्क लखी कुंडे में है जो कि तो यहां देखिए यह tickets भी हैं यहां tickets लगते हैं दस रुपे का ticket है और parking charges भी दस रुपे का है तो यह हम अब अंदर जा रहे हैं बच्चे पता नहीं कहां है तो हमें धूंडना पड़ेगा वो रहे बच्चे उन्होंने हमें देख लिया वो शूर मचाने लगे और ये देखिए ये काफी बड़ी एरिया में इस पार्क को बनाया गया है बट बारिश के वज़े से सारे खास, पीड़ बहुत बढ़े बढ़े हो गए है और ऐसा लग रहा है जैसे कि यहां की देखरे कच्छी नहीं है यहां पता नहीं किस तरह से काम हो रहा है बहुत ही जादा ऐसा लग रहा है, बहुत ही जादा गंदगी है और बारिश में यह देखिए, हर जगे कीचरड है और बहुत जंगल हो गया है जिसके वज़े से मच्चर भी बहुत थे तो बच्चों को भी परिशानी हो रही थी कि मच्चर काट रहे थे और बच्चे खेल रहे थे बच्चे कहां किसी की सुनते हैं तो उन्हें तो बस खेलना या जूला मिलना चाहिए बस वो जूलने लगते हैं तो फिर उन्हें मच्चर काटता है और नहीं कोई गंदगी दिखती है तो यह देखिए यह बच्चे स्लाइ वाले slide में, तो यह जबे भी slide करता है, तो यह यह है, इसका नाम है Arroo, तो यह मेरी चोटी वादी बहन, जो की मेरी चोटी दीदी है, उनकी बेटी है यह देखिए, यह बहुत मस्ती कर रहे है, इससे जूला जूला बहुत जादा पसंद है अच्छली हर बच्चे कोई जूला जूला पसंद होता है तो उसी तरह ये भी जूल रहे हैं इन्होंने बहुत मस्ती की ये इधर उधर इधर उधर भाग रहा था इसको अईसा लगता है पार्क में आके पता नहीं कहा जाओं कहा ना जाओं किस जूले में जाओं किस जूले में ना जाओं तो और फिर ये अपने पापा के साथ केलने लगा ये दर दर दोडने लगा ये हमीशा अपने पापा के साथ रीस लगाता है और कोशिश करता है ये जीट जा बहुत गर्मी भी थी बहुत उमस है क्योंकि बारिश हुई थी तो बहुत ज्यादा गर्मी हो रही थी और यहां पर हमां मैंने बहुत चारे फोटोस भी क्लिक किये तो बहुत मज़ा आया फोटोस बहुत अच्छे आ रहे थे क्योंकि यहां पर बहुत ग्रीन रही थी बट व पूटोस बहुत अच्छे आए क्योंकि बहुत अच्छा ग्रीन ग्रीन सब कुछ अच्छा लग रहा था तो यह देखिए मैं आपको दिखा रही हूं कि पार्क की क्या हालत है इसे पता नहीं कोई देखरेक नहीं हो रही है घास इतने बड़े-बड़े हो गया है इनको कटव हैं हमेशा उनके लिए तो यही एक पार्क है जहां वो पिकनिक करें या फिर वो हर संडे को घूमने आएं तो यहां इसकी देखरेक अच्छी होनी चाहिए यह मेरे हजबन और घूम के देख रहे हैं कि यह पार्क कैसा है कहां तक है तो मैं भी इनके पीछे-पीछे चल दी और यह हम दोनों साथ जा रहे हैं यह एक तालाब है इस पार्क के कॉर्णर में जो कि इसकी खुबसूरती को चारचान लगा रहा है बट फिर वही है कि यह भी बहुत बिल्कुल कोई देखरेक नहीं है तो अच्छा नहीं लग रहा यह मंदिर जो है यह बिल्कुल पार्क क बहारी है तो यहां से कॉंटिनुवसली जब तक हम लोग पार्क में थे यहां से भचन की आवाज जो है वो हमारे कानों पर पड़ रही थी तो बहुत अच्छा लग रहा था तो जब हम बहार आये तो हमने सोचा क्यों ना हम भी दर्शन कर लें तो यह राम मंदिर है तो हम पर आके राम दर्बार को हमने प्रणाम किया दर्शन किया और इसके बाद हम यहां से निकले क्योंकि अंधीरा होने वाला था और बच्चे भी परिशान हो गए थे तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मेरे जीजू के साथ बच्चे पहले ही आ गए थे तो थोड़ी सी अद आदी और अने क्योंकि अने को बाइक बहुत पसंद है तो वो दोनों बाइक से चले गए जीजू के साथ यह देखे यह दोनों जा रहे हैं इसको बाइक बहुत पसंद है इसको बाइक बहुत पसंद है अपने मौसा जी के साथ तो यह बहुत इंजॉय करता है तो यह है रा यहां भी बढ़ाया। कि हमेशा चाहता है कि आगे बढ़ जाए है। यहां भी वह अपने मौसाजी से कह रहा है कि आगे बढ़ो आगे बढ़ो और वह आगे बढ़ के बहोत हुश हो जाता है। यह मैं भी फुल आन मस्ती में हूँ, यह नाइट फ्यू हो गए, यह अंधीरा हो गया है, तो हमने सुचा क्यों ना चाई पिया जाए, यहां पर हमने देखा कि बहुत भीड है एक चाई के दुकान पर, तो मैंने बोला कि चलो हम भी चाई पीते हैं, तो यह मेरे हस्बंड र चाई और चाई बहुत ही ज्यादा टेस्टी थी, बहुत ही सौंधी सौंधी से उसमें खुश्पो आ रही थी, यह देखें, यह कावर का टाइम चल रहा था, तो यह कावर भी जा रहे हैं, यह नाइट व्यू कितना अच्छा लग रहा है इस रोड का, यह हमारा बिलकुल म रिंग रूल, चाउमें, यह चीज़ें अच्छे लगते हैं, यह देखें यह अब हम घर पहुंच कहा हैं, यह टावर चौक है, यह हम घर पहुंचने वाल हैं इसके बाल, तो आशा करती हूँ, आप सब को मेरा यह वीडियो पसंद आया हो, आगे और भी लेकन को दबाना ना भूले,